नवस्कार बैह हूँ आपके साथ माधरी कलाल और आप देख रहे हैं फेस टू फेस जल ही जीवन है जल को जीवन लोग समझते तो हैं लेकिन उस जीवन को संचे करने के लिए काम नहीं करते खैर अब यह जिमेदारी भारत सरकार ने अपनी कंधो पर पूरी तरह से उठा रखी है और इसी जिमेदारी के तहट जन जागरुकता अभ्यान चलाए जा रहे हैं और सबसे बड़ी बात इसके लिए खास तोर पर 2019 की जब मोधी सरकार फिर आई तो एक बड़ी घोशना की ग जिए वो नदीयों को जोडने की बात हो नदीयों को साफ करने की बात हो या हर घर में पानी को पहुंचाने की बात हوف उन सब चीजों पर एक साथ काम कर रहा है हमारे साथ खुछ जल्शंती बंत्राले की मुख्या इस वक्रजेंट शेखावत साहब बैठे हैं शेखावत साहब बहुत पहुत स्वागा अपके डिपार्टमेंट को लेकर बहुत सारी उम्मीदें सिर्फ जनता की नहीं मोधी सरकार या आपके जो उपर जो बैनेश्मेंट है उनको भी है इतनी बड़ी जिम्मेदारी जब आपको मिली तो आपने अपने कुछ लक्ष लिसाइट किये सबसे बड़ा लक्ष और बहुत सिंपल भाषा में आपने लोगों से कहा कि नल से जल हर घर में नल से जल दोहजार चौबीस तक इस लक्ष को आपको पूरा करना है क्या उसमें काम हुआ है और इन पांच सालों में उसकी उसकी उस पर बढ़ने की रण नीती आपकी क्या है यह मानिये प्रदान मंत्री जी देश में जो पानी का विशय अलग-अलग मंत्रालेओं के अधीन अलग-अलग पानी के पक्ष को विचार किया जाता था उसके बारे में पॉलिसीज बनाई जाती थी ने इंप्लिमेंटेशन होते थे पानी ऐसा मेत्वपूर्ण विशय है जो पूरे विशय के लिए एक चुनाती बनाई भारत के लिए भी निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी चुनाती है पानी के विभिन विशयों को विभिन आसपेक्स को एक साथ एक ही दृष्टिकों से देख करके हॉलिस्टिक विउ में उसका समाधान और निर्ने किया जाए इसके लिए मानिय प्रदान्मंती जी ने मिनिस्ट्री को इंटिग्रेट किया यह हम सब को जान कर रहे हैं कि हमारे देश में पीने के पानी से लेकर के कुशी के जो है सीचाई के पानी को लेकर के उद्योगों के धंदों के पानी तक हमारी मुखे रूप से निर्भरता जो है वो जमीन के धरातल के भीतर जो पानी है उस पर है लगबग 65% डिपेंडिबिलिटी है और अत्यदिक दोहन के कारण से हमारे जमीन का पानी जो है वो कम होता जा रहा है भूगर्ब के जल स्रोत सूख रहें या सूखने के कगार पर रहें लगबग 25% जो है वो हमारे भूगर्ब के जल संसाधन लगबग लगबग ड्राइप होने की कगार पर पहुंचें ते देश के सामने एक बड़ी चुनाती थी और इसके साथ साथ में उन सुरोतों के संदारन संडरक्शन के साथ साथ में अब ये समय की आवश्यक्ता भी थी किमानी मोदी की सरकार ने जिस तरह से पिछले पांच वर्षों में मूलबूत सुव सबसे बड़ी चीज बाकी रह गए थी स्वास्ते के लिए मोदी जी आईश्मान भारत लागू कर चुके थे वो था पीने का पानी और स्वच्छे भारत मिशन में जिस तरह से शौचालेयों का निर्मान किया गया वो भी क्योंकि मेरे ही मंत्राले का विश्य है और हम सत्प्रतिशत तक के करा कगार पर आज खड़ें उस लक्ष को जब निर्धारित किया गया उसके जिस तरह के परिणाम हुए कि देश में जो सच्छता नह होने के कारण से जो मौते होती थी वो कम हुई जो सच्छी जो पर्मानेंट डिसेबल हो जाते थे उनमें कमी आई इन सब के कारण से इन सब के चलते यह अपेक्षा थी समाज की अपेक्षा थी कि पीने का पानी का इसा विश्य है जिसको सौ प्रतिशत के लक्ष के साथ में पूरा करना चाहिए और माने प्रधानवेंती जीने लाल के ल मांचे इसको सुनिश्चित करें उन्होंने अपने भाशन के दोरानी इस बात का उले किया था कि 18 करोर से ज्यादा परिवार है और अब तक बहतर साल में हम केवल 3 करोर परिवारों तक लगबग पहुंच चुके हैं तो जितना काम बहतर साल में हुआ है उससे चार गुना क काम करने की जिमalfary अग ενकि पांट साल में माने प्रधान मन्तिजी ने लिए लिए देश के सांग्ल आया संकल्प किए है मैं स अबाग गशाली मानता हूं कि मुझे उसे करने का अवसर प्रदान के है और साथी साथ एक बात आपके सामने रखना चाहता हूँ आपके चैनल के महादिम से देश के सामने रखना चाहता हूँ कि 2014 में जब शौचालेओं के निर्मान का संकल्प देश के सामने मानने प्रदानमंती जी न अभी वेक्त किया था तब शायद कोई विश्वास नहीं करता है अपने कहा कि मोदी जी ने कहा है मुंकिन है और स्वच्चता के बाद आपने जोड़ी इसलिए ये भी इंपोर्टन है कि नल से जल तो आप 2024 तक पहुंचाने के लिए करी ही रहे हैं लेकिन इस कारे के साथ साथ 2014 की जब सरकाराई तब भी ये था कि नदियों के सफाई बहुत जरू है जो पानी है उसे भी साफ करके रखा जाये चाहिए वो पर नमामी गंगे से लगा कर अब नर्मिदा पर काम हो रहा हो उस पर आप कैसे बढ़ रहे हैं और इन पांच सालो दोनों ही राजियों का विशय है गंगा हम सब लोगों के लिए आस्ता का विशय भी है और भारत के लिए अत्यन्त महतोपूर्ण भी है महतोपूर्ण इस परिपेक्ष में है कि भारत के लगबग जब मैं गंगा की बात करता हूं तो केवल गंगा नहीं दिए गंगा बेसि को वो जो है आपलावित करती है लिए गंगा प्रमुक्ता से साफ हो यह आदेश की आवश्यक्ता थी अनिक वर्शों से इस दिशा में प्रयास किया जा रहे तो 1985 में सबसे पहले नैशनल गंगा मिशन वन बना और गंगा मिशन टू बना 4000 करोड रुपया लगबग पिछले 15 साल में जब मानी मोदी जी की सरकार बनी उस 20 साल के जो 85 से लेकर के और लगबग उस 30 साल के कालखंड में खर्च भी वा लेकिन उसका कोई इंपक्ट दिखाई नहीं दिया है माने प्रदान मंतिजी ने इस संकल्प के साथ में कि एक तो गंगा को जब हम बात करेंगे पूरा गंगा बेसिन की बात करेंगे और गंगा की निर्मलता की बात करे कि उसमें जल भी रहे इन दोनों विश्यों पर हमने साथ काम करना शुरू किया इफलो नोटिकेश्ट के माध्यम ने हमने सारे इंफ्रास्ट्रक्चर जितने भी गंगा नदी पर बनने हुए उन सब के लिए यह बात देता कि जो है सुनिश्चित की कि वो जो है एक सर्टन अमाउंट अप पानी लीन पीरियड में और मॉनसुन पीरियड में उस फिक्स्ट अमाउंट अप पानी निश्चत रूप से छोड़ें जिसको हम हर प्रती दिन के आधार पर मानिटर करते हैं ताकि गंगा की सतत्ता बनी रहे प्रभाह बना रहे जहां तक निर्मलता का प् तो स्थानी है निकाए या रज्य सरकारों ने उसके लिए उपरिशन और मिंटेनेंस का खर्चा जो है अपने बजट में एलोकेशन नहीं किया वो सारे स्वियावस्ताइं बंद हो गए मानि प्रधानमंती जी ने एक मिशन मोड में इसको करना निश्चित किया और गंगा की निर्मलता के लिए हमने उस मिशन मोड में जो लक्ष ले करके काम करना प्रारम किया 208 से ज़्यादा प्रियोज्णा है हमने स्विकरत की उसमJust- RBB सो से ज़्यादा प्रियोजना है हमने complete कर लिया वाकी तेज गती से राज्यों के माधियम से काम हो रहा है क्योंकि राज्यों के माधियम से implementation हमको करना होता है पर मैं आपको एक बात भी अंट्रीटेड अर्बन सुवेज न जाए और एक बूंद भी जो है वो इंडस्ट्रियल अफ्लॉएंट न जाए उससे आगे भी हम तेजी से काम करें यह दो मैं वारावानिसी के पर परिपेक्ष में बात करूं तो 29 जो वारानेशी शेहर में मिलते थे आज हम नहीं से 26 इसको ट्रैप करके और उनका शोधन का व्यवस्ता का सुनिश्चित कर दी बाकी तीन पर भी साल के अंतर तक हम जो है सक्सेस्फुली कर पाएंगे कानपूर में हम तेजी से काम कर रहे हैं पर मैं आपके माध्यम से पाट को आपके दर्शकों को एक चीज अवश्य बताना चाहिए अपर-बार और मेरे पूरुवर्ति मंत्रियों को भी किया गया होगा कि कब तक गंगा साफ हो जाएगे यह प्रेशन है ये और उचेतने धन क्यूंकि गंगा जब हम नहीं नहीं रहेंगे तब इन हमीशा यहां और नमस डिल से चाहतने हैं कि गंगा जो है व घिलं हमेशा हमेशा भनी रहें और इस देश की इस जनसंग क्या को इस देश के भूपाक को इसी तरह अप्लावित करते रहें अग्राओ में प्लूशन को जो हम प्रवाइट करते हैं उसको रुकर काम करें हम तेजी से इसके लिए काम कर रहें लगबग 30,000 कροड़ रुपै के हम प्रजीक्स अल्रेडी सेंक्शन कर चुके हैं और आने वाले समय में और प्रजीक्स सेंक्शन करके इसको आने वाले 2 सठीओं में आप देश का प्रितिक विक्ति, इसमें प्रभावी परिवरतन देख सके इसको सिनिश्चित कर देगे। पर भारत की नदीयों की विशेश्टा यह है कि सिर्फ एक एक की जो ट्रांसेमालें रीजन किया नदियां इनको छोड़ करके बाकी की सब नदियों में मौनसून के समय ही पानी आता है बरसाथ से पानी आता है। इसलिए हमारे नदियों में एक मांसून के समय में तेज से प्रभा आता है फिर वो समुद्र में चला जाता है देश के एक तिया हिस्से में हर साल सूखा पड़ता है एक तिया हिस्से में हर साल बाड आती है और इसमें बहुत हद तक जो है क्लामिट चीन्ज के जो विजिबल इंपक्स हैं वह भी क्लिए उसके लिए जहां कारक है स्कन्रेटि रेटिक रेइड फॉल्स हो रहे हैं यह निश्चित रूप से बड़ी चुनावती है लेकिन यह समय के आवशक्ता है कि इस तरह के लिंक्स बनाए जाएं देश की सरकार ने सुरेश प्रभूजी के समय से जो काम चार्म हुआ था उसको जो बीच में होल्ड कर दिया गया उसके बाद में वापस 30 ऐसे लिंक आइडेंटिफाई किये है उन लिंक्स में से अल्टिमेटली क्योंकि यह राज्यों का विशह है नदियां राज्ये का विशह है इसलिए उन सबको एक साथ में जल्दी इस नए अध्याय की भी एक बार फिशिरुआते हैं क्लाइमिट चींज एक बहुत बड़ा इश्यों ग्लोबली यह फैल रहा है जहां अंतरास्टी मंच पर भी देखते हैं तो एक बहुत बड़ा इश्यो या मुद्दा जो उठाया जाता है वो क्लाइमिट च क्लाइमिट चेंज से जिस तरह से रेनफॉल पैटर्न बदला है उसका प्रभाव नदियों पर हुआ है हम सब लोग उसको देख भी रहे हैं तो कि हम जल संधान की जो हमारी वाटर होल्डिंग के पास्टी के बात करें आज देश में जो 4000 बिलियन क्यूबिक मीटर वर्सा क का पानी या बरफ से हमेशा हर साल हमको मिलता है उसके अगेंस में हमारी वोटर होल्डिंग के पैस्टी जो है जल को रोकने की क्षमता जो हमारी है देश बर में वो देश के सबसे बड़े बान से लेकर करके सबसे चोटे रिजरवायर तक केवल आठ पृतिशत है उसका धा अज जो वरतमान में इस्तिती है उस्तिती में हमारे सामने एक एक बड़ी अपॉर्चनिटी है कि हम देश में भूगर्ब के जलका जादा से जादा वहाँ जो है उसका उसमें कैसे खूल्ड कर पाएं उसको कैसे रोक पाएं माने प्रदान मंतरी जी ने जब दूसरी बार स अस्तार से इसके बाद में बात चीत किये निश्चित रूप से उसका प्रभाव देश पर में हुआ फिर उन्हों ने देश के सारे चुनेवे सरपंचों को पत्र लिखा अपने से धाई लाख लोगों को 12 लेंग्वेजिस में पत्र लिखा गया और उस पत्र के माधियम से उनसे कहा अपिक्षा की कि एक ग्राम सबा हर एक गाउं में मानसून से पहले केवल जल के विशय को लेकर के हो कि हम गाउं में कैसे घर का पानी घर में खेत का पानी खेत में और गाउं का पानी गाउं में रुक सकते हैं कैसे हम जमीन में पानी ज़्यादा से ज़्यादा र काम करने वाले एसे जो है जो हो करने 갈क created करके और हमारे सेंटाल गांने वातरबोड के तरिश्च अधिकारियों की टीमज बना करके हमने जो 1500 व्लाइट 500 प्रियंहों थियुट और इस ऑशिप्लाइड ब्लॉॉचे उन में भीजा और उनमें भीज करके उन 256 जिलों में उनको प्रात्मिक रूप से इस बात के लिए कि वो एट ट्रेडिशनल वाटर बाडिई को कैसे रिस्टोर कर सकते हैं अंडर्गाउन वाटर को रिचार्ज के लिए कैसे काम हो सकता है वहाँ कैसे योजना बन सकती जिले की water holding capacity को increase करने की योजना कैसे बन सकती और लोगों में awareness इस विशे को लेकर कैसे बड़े इन विशेओं पर काम करें आशारनी तीत परिनाम होएं दो लाग से ज़्यादा ऐसे structures का या तो निर्मान हुआ या उनको जो है रिजुबनेट करने के लिए काम किया गया सर राजस्थान से हैं और मैं खुद राजस्थान से हूँ इसलिए बहुत अच्छे से समझती हूँ लेकिन बहुत दिर्चस्थान में पानी की समस्या जो है लोग जानते हैं कि कितना दिक्कत है राजस्थान देखता है बहुत बड़ा संधश पानी के विज़े से राजस्थ सब्धीताओं का विकास हुआ उस नदेशों में उस देश के वह घिनार अवह लेकिन दूनिया में जितना भी इंड़स्ट्रिल ग्रोथ हुआ है वह किसी देश के परिक्ष में देख लेह दूनियात के परिपेक्षा की त्या तीन राजस्तान में हमारे पास में अरा सबसे अप्छा है जो है इंडस्ट्री स्टिया सबसे आफ अवशक में किसी भी ओद्योगी क्षेतर में जाकर देखें किसी भी व्यावसाई क्षेतर में देखें जाकर देखें राजस्तानी अवश्य मिलेगा और उसके अलावा हमारे पास में असी तरह के नैश्रल रिसूर्से और मिनरल्स है हमारे पास में स्टोन से हमारे पास में मिनरल्स है हमा कि हमारे पास समुद्र का किनारा नहीं था लगपत क्रीक जो है वहां से ले करके और साच्छ और तक यह जो पूरा रन ओफ कच्छ है इसमें यह एक कैनाल ड्रेजाउट की जाए तो नेकेवल राजस्थान के लिए एक समुद्र का तट राजस्थान को मिलेगा एक पोर्ट मि जाएगा इसको लेकर के मैंने मानी गड़करीजी के सामने विचार रखा ततो मैंने गड़करीजी ने इसको बहुत सराणा वी की वचौस को देखर कि इसका डीपियर बनाने की प्रीविशिबिल owns इसके बनकर के तियार हो गी सकी डीपिय बनना और आगे इस काम को करना इस पूरे दुनिया के लिए पूरे पूरे जो है नौर्थ इंडिया के लिए पहुप बनी साफा प्रिकल 307 खत्म करने के बाद बहुत होहला मचा पाकसान ने बहुत होहला मचा लेकिन आपनी कई बार कहा कि वहां जाने वाले पानी पर भी हम को बंद करने के पर भी सोचेंगे अगर नहीं मानते हैं क्योंकि लगा तार गोला बारूद उधर से आए उधर से पानी के मैंने कहा था कि इंडस्वाटर ट्रीटी जो है विच इस कंसिडर्ड़ इस पानी पाकिस्तान को मिले हमें अपने इससे का पानी मिला उसमें से भी बहुत सारा पानी जो है कुछ नद लोग पाते हैं हमारे इससे का हमारे देश के इससे का हमारे किसान के इससे का हमारे लोगों के इससे का पानी रोकने का हमको पूरा दिकार है और वो पानी न जाए इस दिशा में हम काम कर रहे हैं हमने टेक्नो फिजिए अबिलिटी रिपोर्ट बनाना भी शुरू कर दिया और हम उस पर तेजी से काम कर रहे हैं एक अंजम सवाल सर, महरास्ट्र और हर्याना का चनाव सामने है और पार्टी कितनी मुझबूती से इस पर काम कर रहे हैं मानि मोदी जी के नेतरतों में जिस तरह से लोकतंत्र को नई परिभाशा मिली है और लोकतंत्र की इस व्यवस्था में विकास जिस तरह से प्रमुक्ता के साथ में आया है निश्चित रूप से हम इस विकास की धुरी पर खड़े हो करके इन दौनों प्रदेशों में प्रिचंड भहुमत के साथ सरकार बनाएगे अचली बहुत बहुत शुक्रिया सरह हमारे साथ जुड़ने के लिए तो यह थे हमारे साथ देजेन सिंग शेखावत जिनके ऊपर बहुत बड़ी जिम्यदारी है